खोज मन का मीत कोई, लौ लगाना कब मना है, है अंधेरी रात पर दिया जलाना कब मना है। नमस्कार दोस्तों, मैं ओमप्रकाशगोस्वामी education2all YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम 16 दिसंबर 2021 को CBSE द्वारा आयोजित term one exam Hindi paper को हल करेंगे। दोस्तों, इस पेपर की आंसर की CBSE द्वारा अभी तक जारी नहीं की गई है। तो चलते हैं प्रश्न पत्र की तरफ। सबसे पहले अपठित गद्यांश से रिलेटेड प्रश्न। पहला प्रश्न, हिमालय को जिंदा रखना है तो वहाँ के लोगों को जिंदा रखना होगा, और यदि हिमालय में जिंदा रहना है तो हिमालय को जिंदा रखना होगा। इसका आशय है, तो इसका मेरे मतानुसार जो ऑप्शन है बी वह सही है। हिमालय और वहाँ के निवासी अपने अस्तित्व के लिए अन्योन्याश्रित हैं। अन्योन्याश्रित मीन्स एक दूसरे पर आश्रित हैं। दूसरा प्रश्न, हिमालयी क्षेत्रों में पहाड़ ताश के पत्तों की तरह क्यों बिखर रहे हैं? इसका सही ऑप्शन है ए, बढ़ती प्राकृतिक आपदाओं के कारण। प्रश्न तीन, गद्यांश के आधार पर विस्थापित शब्द का अर्थ है एक स्थान से हटाकर दूसरी जगह बसाया गया। सही उत्तर है। अगला प्रश्न, मानवजन्य अथवा प्रकृतिजन्य आपदाओं से प्रभावित लोगों के लिए क्या अपेक्षित है? जन सहभागिता। बढ़ती प्राकृतिक आपदाओं को रोकने के लिए आवश्यकता है पर्वतीय प्रदेशों में हरियाली के स्थायीकरण की जरूरत है। प्रश्न छः, पर्वतीय क्षेत्रों से पलायन और खाद्य असुरक्षा को किस प्रकार कम किया जा सकता है? तो इसका सही उत्तर है जैविक खेती के उत्पादन को बढ़ावा देकर। अगला प्रश्न, हिमालयी क्षेत्रों में बढ़ती खाद्य असुरक्षा का कारण है वन संसाधनों की कमी। हिमालयी क्षेत्रों का दोहन क्यों किया जा रहा है? मानवीय जरूरतों की रक्षा और विकास के लिए। हिमालयी राज्यों में नित नए नए इको सेंसिटिव जोन यानी पर्यावरण संवेदी क्षेत्र क्यों घोषित किए जा रहे हैं? बढ़ती प्राकृतिक आपदाओं के कारण। हिमालय को बचाने के लिए आवश्यक है हिमालय से खुद को जोड़ना। तो यह था अपठित गद्यांश पहला। दूसरा अपठित गद्यांश जिससे संबंधित ग्यारहवां प्रश्न, जल संरक्षण का अर्थ है जल को बचाना। बी ऑप्शन सही है। प्रश्न बारह, पृथ्वी की सतह का तीन चौथाई भाग पानी से घिरा होने पर भी पृथ्वी पर पानी की कमी क्यों है? तो इसका सही ऑप्शन है डी, प्राप्त पेयजल का केवल एक परसेंट स्वच्छ जल के रूप में विद्यमान है। तो अंतिम जो विकल्प है डी वह सही है। अगला प्रश्न, पृथ्वी को नील ग्रह यानी नीला ग्रह की संज्ञा क्यों दी गई है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, धरती पर मौजूद पानी की प्रचुर मात्रा के कारण। हमें पानी का विवेकपूर्ण उपयोग करने की आवश्यकता है क्यों है? तो इसका सही उत्तर है ए, एक अरब से अधिक की आबादी के अस्तित्व के लिए। पानी के संदर्भ में भारतीय अर्थव्यवस्था पर पड़ने वाले प्रतिकूल प्रभाव के समर्थन में कौन सा तर्क उचित है? ऑप्शन सी, भारत में जल जनित रोगों से पीड़ित लोगों की संख्या बहुत अधिक है। अगला प्रश्न है प्रश्न सोलह, स्वच्छ पीने के पानी की समस्या किन देशों में सर्वाधिक पाई जाती है? तो इसका सही उत्तर है विकल्प सी, विकासशील देशों में। पिछले कुछ वर्षों से दुनिया के विभिन्न भागों में पीने के पानी की कमी क्यों बढ़ रही है? तो इसका सही विकल्प है डी, दैनिक जीवन में पानी के उपयोग के लापरवाह तरीके के कारण। अगला प्रश्न, राजस्थानी लड़कियों के उदाहरण द्वारा क्या सिद्ध करने का प्रयास किया गया है? ऑप्शन ए, पानी की कमी सामाजिक समस्याओं का कारण है। जल संरक्षण के लिए आवश्यक है दैनिक गतिविधियों में पानी की बर्बादी को रोकने का उपाय करना। बीसवां प्रश्न, उपर्युक्त गद्यांश का उचित शीर्षक है? ऑप्शन सी, जल संरक्षण, इसका सही शीर्षक होगा। अगला प्रश्न है अपठित पद्यांश से रिलेटेड, यह अपठित पद्यांश है पहला और इससे रिलेटेड प्रश्न है इक्कीसवां प्रश्न देखिए। प्रस्तुत कविता का स्वर है आशावादी। कालिमा तो दूर छाया भी फलक पर थी न छाई का अभिप्राय है, यानी कवि के जीवन में दूर दूर तक दुखों का नामो निशान न था। कवि और कवि के मित्रों के बीच कैसा संबंध था? चुंबक और लोहे जैसा। बादलों ने शर्म खाई पंक्ति में कौन सा अलंकार है? मानवीकरण अलंकार है। नाश की उन शक्तियों के साथ चलता जोर किसका, पंक्ति के माध्यम से कवि ने किस ओर संकेत किया है? प्राकृतिक आपदाओं की तरफ। जैसे अभी कोरोना फैला या बादल फटता है या भूकंप आता है, तो इन प्राकृतिक आपदाओं पर, महामारियों पर किसी का कोई जोर नहीं चलता, बस नहीं चलता। तो इसका सही विकल्प है प्राकृतिक आपदा। अगला जो काव्यांश है अपठित काव्यांश, इससे संबंधित प्रश्न छब्बीसवां प्रश्न देखिए। नदी, द्वीप और भूखंड की क्रमशः प्रतीकात्मकता है।
इसका सही विकल्प है सी, संस्कृति, व्यक्ति और समाज। दोस्तों प्रतीकात्मकता का अर्थ होता है जिसका कोई दूसरा अर्थ ध्वनित होता हो, कोई अन्य अर्थ निकलता हो, कोई व्यंग्यार्थ निकलता हो, कोई अन्य अर्थ निकलता हो तो वो प्रतीकात्मकता होती है। तो यहाँ पर नदी, द्वीप और भूखंड की जो प्रतीकात्मकता है वो संस्कृति, व्यक्ति और समाज के संदर्भ में। अगला प्रश्न, नदी को माँ की संज्ञा क्यों दी गई है? द्वीपों की रचना तथा संरचना नदी द्वारा होने के कारण। अट्ठाईसवां प्रश्न, द्वीप बहना क्यों नहीं चाहते? क्योंकि उनका अस्तित्व समाप्त हो जाएगा, इसलिए वो बहना नहीं चाहते। तो इसका सही विकल्प है डी। उनतीसवां प्रश्न, प्रस्तुत कविता का संदेश है। ऑप्शन बी इसका सही विकल्प है, समष्टि में ही व्यष्टि का हित निहित है। समष्टि मीन्स समाज और व्यष्टि मीन्स व्यक्ति, यानी समाज के भले में, देश के भले में, राष्ट्र के भले में ही व्यक्ति का भला निहित होता है। तो समष्टि में ही व्यष्टि का हित निहित है। तीसवां प्रश्न, द्वीपों को नदी का विनाशकारी रूप भी क्यों स्वीकार्य है? तो इसका सही विकल्प है सी, क्योंकि नव निर्माण के लिए विध्वंस अनिवार्य है। अगला प्रश्न है अभिव्यक्ति और माध्यम से रिलेटेड। इकतीसवां प्रश्न है, जनसंचार के आधुनिक माध्यमों में सबसे प्राचीन माध्यम है। तो इसका सही विकल्प है सी, समाचार पत्र। किसी भी खबर का घटना स्थल से सीधा प्रसारण कहलाता है लाइव। सिर्फ इंटरनेट पर उपलब्ध होने वाला हिंदी अखबार कौन सा है? प्रभासाक्षी। इसके बाद अगला प्रश्न देखिए, प्रभासाक्षी दोस्तों एक ऐसा न्यूज़पेपर है जो केवल ऑनलाइन उपलब्ध है, इसका प्रिंट नहीं निकाला जाता, प्रकाशित नहीं किया जाता, मुद्रण कार्य नहीं किया जाता, केवल इंटरनेट पर ही उपलब्ध है। चौंतीसवां प्रश्न देखिए, समाचार संगठन में निश्चित मानदेय पर काम करने वाला पत्रकार कहलाता है अंशकालिक पत्रकार। समाचार लेखन की सर्वाधिक लोकप्रिय और मानक शैली है उल्टा पिरामिड शैली। छत्तीसवां प्रश्न, किसी घटना या समस्या से संबंधित तथ्यों के विस्तृत और बारीक विवरण को प्रस्तुत करने वाली रिपोर्ट कहलाती है विवरणात्मक रिपोर्ट। ऑप्शन बी सही है, विवरणात्मक रिपोर्ट। अब पठित काव्यांश पर आधारित प्रश्न देखिए। हम दूरदर्शन पर बोलेंगे हम समर्थ शक्तिवान पंक्ति के माध्यम से क्या अभिव्यक्त किया गया है? मीडिया कर्मियों के अहंकार के भाव को, घमंड के, अभिमान के भाव को। प्रस्तुत पद्यांश का उद्देश्य है मीडिया कर्मियों की संवेदन शून्यता दर्शाना।
मीडिया कर्मियों द्वारा अपाहिज व्यक्ति से पूछे गए प्रश्नों का क्या प्रभाव पड़ता है? उसकी पीड़ा को और अधिक बढ़ा देते हैं। एक दुर्बल को टीवी के पर्दे पर दिखाकर मीडिया कर्मी क्या करना चाहता है? अपने व्यावसायिक उद्देश्य की पूर्ति करना चाहता है। यानी अपाहिज के दुख दर्द को, यातना को, पीड़ा को अपना धंधा बनाया जाता है। प्रश्नकर्ता कैमरे वाले से कैमरा बड़ा करके दिखाने के लिए क्यों कहता है? अपाहिज व्यक्ति के हाव भाव को स्पष्ट रूप से दिखाने के लिए, जिससे कि उस, उसकी आंख से, आंख में उभरा हुआ आंसू, उसके चेहरे की, उसके होठों की कसमसाहट, वो सब पर्दे पर दर्शक देखें और उनका कार्यक्रम लोकप्रिय बने। तो ऑप्शन ए इसका मेरे मतानुसार सही होना चाहिए। अगला प्रश्न है बयालीसवां, प्रस्तुत गद्यांश में हनुमान जी का नाम किस प्रसंग में उद्धृत हुआ है? तो भक्तिन का महादेवी जी के प्रति सेवा भाव दर्शाने के लिए। ऑप्शन ए सही है। प्रश्न तियालीसवां, भक्तिन द्वारा अपना वास्तविक नाम लोगों को न बताए जाने का सबसे प्रमुख कारण था वास्तविक नाम के अर्थ और उसके जीवन के यथार्थ में विरोधाभास। ये ऑप्शन सही है। चवालीसवां प्रश्न, महादेवी जी ने लक्ष्मी का भक्तिन नाम किस आधार पर रखा? गले में धारण की जाने वाली कंठी माला के आधार पर भक्तिन नामकरण किया था महादेवी जी ने। भक्तिन बहुत समझदार है, इस कथन के पक्ष में महादेवी जी द्वारा दिया गया तर्क है वह अपना समृद्धि सूचक नाम किसी को नहीं बताती। ऑप्शन सी सही है। छियालीसवां प्रश्न, एक सेविका के रूप में काम करने से पूर्व अपने विषय में पूरी जानकारी देना भक्तिन के चरित्र की किस विशेषता को दर्शाता है? ईमानदारी को। अगला प्रश्न सैंतालीसवां, बाजार का जादू किसे कहा गया है? बाजार दर्शन पाठ के आधार पर बताइए। ऑप्शन ए सही है इसका, उसकी चमक दमक के चुंबकीय आकर्षण को बाजार का जादू कहा गया है। जीजी के अनुसार किसान द्वारा खेती की क्यारियों में गेहूं के दाने क्यों फेंके जाते हैं? खेतों में बुवाई प्रारंभ करने की प्रक्रिया के लिए। ऑप्शन बी सही है। पहलवान की ढोलक पाठ के आधार पर बताइए कि लुट्टन ने सर्वाधिक हिम्मत कब दिखाई। दोस्तों ये जो प्रश्न है उनचासवां प्रश्न, ये आउट ऑफ सिलेबस है, ये सेक-, ये पाठ आपके सेकंड टर्म में, तो इसका बेनिफिट आपको CBSE के द्वारा दिया जाना चाहिए। वैसे इसका जो सही उत्तर है वो है अपने दोनों जवान बेटों की मृत्यु पर उसने सबसे ज़्यादा हिम्मत दिखाई थी। पचासवां प्रश्न, दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता में चिड़िया के पंखों में आई चंचलता का कारण है बच्चों की भूख प्यास। ऑप्शन बी इसका सही है।
इक्यावनवा प्रश्न देखिए, कविता के बहाने कविता के आधार पर बताइए कि कविता की उड़ान और चिड़िया की उड़ान में क्या अंतर है। तो इसका सही विकल्प है बी, कविता की उड़ान असीमित है और चिड़िया की उड़ान सीमित। सहर्ष स्वीकारा है कविता में मुक्तिबोध ने जीवन की प्रत्येक परिस्थिति को सहर्ष क्यों स्वीकारा है? उसे जीवन की प्रत्येक परिस्थिति में प्रिय का संवेदन महसूस होता है। ऑप्शन सी सही है इसका। तिरपनवा प्रश्न वितान से, पूरक पाठ्यपुस्तक वितान से, सिल्वर वेडिंग कहानी के आधार पर बताइए कि दफ्तर में यशोधर बाबू के कर्मचारी क्यों परेशान रहते थे। ऑप्शन ए सही है इसका, यशोधर बाबू के कारण उन्हें दफ्तर में, दफ्तर यानी ऑफिस में, कार्यालय में देर तक रुकना पड़ता था। यशोधर बाबू को अपने बच्चों की कौन सी बात आपत्तिजनक लगती थी? मानवीय संबंधों और संस्कारों की उपेक्षा किया जाना अपने बच्चों की यह बात उनको अच्छी नहीं लगती थी, आपत्तिजनक लगती थी। तो ऑप्शन डी सही है। उपहार में मिले ऊनी ड्रेसिंग गाउन को लेते समय यशोधर बाबू की आंखों की कोर में नमी आने का कारण था बच्चों द्वारा घर की जिम्मेदारी उन्हीं के कंधों पर डाल दी गई थी, इसलिए उनके आंखों में नमी आ गई थी। वो चाहते थे कि बच्चे उनसे ये कहते कि कुर्ते पाजामे के ऊपर ये ऊनी ड्रेसिंग गाउन आप पर बहुत जच रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है और कल से आप दूध लेने मत जाना, हम दूध लेने जाएंगे, तो उनको अच्छा लगता। या फिर बच्चे उनसे ये कहते कि इस, इस गाउन में, इस ऊनी ड्रेसिंग गाउन में आप बिल्कुल किसंदा जैसे लग रहे हो। तो इस तरह से ये दो बात यदि कहते बच्चे दोनों में, दोनों में से कोई भी एक बात कहते तो उनको अच्छा लगता है। हालांकि उसमें किसंदा की याद भी ऑप्शन है, लेकिन पहले इसमें जो टॉपिक में, कहानी में पहले बच्चों द्वारा घर की जिम्मेदारी उन्हीं के कंधों पर डाल दी गई थी, यह बात पहले कही गई है और किसंदा वाली बात बाद में कही गई है। तो ऑप्शन सी बिल्कुल इसका सही है। अगला प्रश्न है दोस्तों, जूझ कहानी का कथानक पढ़ाई लिखाई क्यों करना चाहता था? क्योंकि पढ़ाई लिखाई में उन, उनकी बहुत रुचि थी, रुचि होने के कारण। ऑप्शन ए सही है इसका। सत्तावनवा प्रश्न, जूझ कहानी में प्रयुक्त पद एक नंबर का गुण और दो नंबर के गुण से क्या तात्पर्य है? तो इसमें एक नंबर का गुण और दो नंबर का गुण से तात्पर्य गुण की गुणवत्ता यानी क्वालिटी। तो ऑप्शन ए सही है। अट्ठावनवा प्रश्न, जूझ कहानी का उद्देश्य है जीवन में संघर्ष की महत्ता प्रतिपादित करना। ऑप्शन ए सही है। तो यह थे दोस्तों हिंदी प्रश्न पत्र के प्रश्न जो कि हल किए गए। हो सकता है CBSE द्वारा जो उत्तर या विकल्प आ, सही माने जाएं, मतभेद हो सकता है। ये मेरा प्रयास था। All the best, good luck, धन्यवाद, जय हिंद।